Ananya Pandey के फादर चंकी पांडे अपने टाइम के मशहूर कलाकारों में से एक हैं। चंकी पांडे ने अपने करियर में तेज़ाब और आंखें जैसी सुपरहिट मूवीज़ में काम किया है, लेकिन क्या आपको पता है कि एक बार एक Actress ने चंकी पांडे को पीट दिया था? एटीज़ और नाइन्टीज़ के दशक की मशहूर Actress फारा नाज आज के टाइम में गुमनाम है। फारा नाज आखिरी बार 2005 में आई फिल्म शिखर में नजर आई थी। 9 दिसंबर 1968 में हैदराबाद में जन्मी फारा नाज अपनी फिल्म लाइफ से ज़्यादा अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर चर्चा में रही। उन्हें शॉर्ट टेम्पर्ड और एग्रेसिव नेचर वाली Actress माना जाता था। ये वजह थी कि उन्होंने एक बार फिल्म के सेट पर एक्टर चंकी पांडे की पिटाई कर दी थी। ये इंसिडेंट बत्तीस साल पहले का है। फिल्म कसम वर्दी की के सेट पर उन्होंने चंकी पांडे की पिटाई कर दी थी। इस घटना की Bollywood में खूब चर्चा हुई थी। पिटाई करने की वजह पर फारा का कहना था कि चंकी हमेशा I am the man कहकर बड़े इशारे करते थे, इसलिए उन्होंने एक दिन चंकी पांडे को वुमेन पावर का एहसास कराया था। और कहा जाता है कि इस घटना के बाद फारा और चंकी पांडे में मनमुटाव बढ़ गए थे। बता दें कि इस इंसिडेंट के बाद फारा ने एक मैगजीन को इंटरव्यू दिया था। इस इंटरव्यू में जब फारा से चंकी को लेकर पूछा गया तो उन्होंने भड़कते हुए चंकी को जान से मारने की धमकी तक दे डाली थी। उनके इस इंटरव्यू ने फिल्म इंडस्ट्री में काफ़ी कंट्रोवर्सीज क्रिएट की थी, लेकिन अब लोग इस इंसिडेंट को भूल चुके हैं और चंकी पांडे भी फिल्मों में काफ़ी बिजी हैं, लेकिन फारा नाज आज भी Bollywood से दूर हैं।